आप मेंसे कितने लोग हैं जिनको गुसा आता है? सबको आता है, जिनको बहुत गुसा आता है ऐसे कितने लोग हैं जिनको बहुत गुसा आता है? अब जो मैं बोलने वाला हुना, उसको ध्यान से सुनना हो जिन लोगों ने भी अभी अभी अपना हाथ उपर किया और बोला के मुझे गुँसा आता है सब जूट, सब भकवास कोई गुसा नहीं आता आप लोग को आप लोग जान बूच करके एक्सेप्ट करना है इसको सुनना है ध्यान से आप लोग जान बूच करके सोच समझ करके अपनी मर्जी से गुसा करते को पिसा पूजए टॉटेट नहीं है जो आता है, तो मुझे सुसु आता है, तो उसमे आपका कोई कंट्रोल नहीं है, कि वह टोड़ेट आया है, तो करना ही पड़ेगा, उसको रोक नहीं सकते, तो गुस्सा क्या है, यह डांस के जैसा है भाई, तब है तैसमे बढ़ेखाई कर दांस आप करते हो, आपका मन करे तो आप दांस करो, मन करे 10 गंडे करो, मन करे रुख जाओ, मन करे फिर करो, मन करे ना करो, मन करे कभी ना करो, आपने से कितने लोग जॉब करते हैं तो आप जहाँ पर भी जॉब करते हैं किया कभी आपके साथ में कुछ ऐसा हुआ है क्या नाम है आपका तो जै भाई कभी आपके साथ में ऐसा कुछ हुआ है कि आपकी जो बॉस है उन्होंने बिना बाद पे किसी वज़े से उनका mood खराब था घर पे या किसी वज़े से business पे कोई problem चल रही थी बिना बात के आपकी बिना किसी गलती के जबरदस्ती आ करके आपको डाट दिया कई बार हुआ है और बहुत लोगे साथ तो रोज होता होगा कि बाट बताओ आपके साथ में यह होता है कि अपके साथ में यह था है क्या आप ज सक घर करके उस बॉस को मारने लग झाते हों पीटने लग जाते हो अपनी आखे लाल करके उसको उमली दिखा करके बोलते हैं आज के बाद यह दुबारा नहीं होना चाहिए खबरदार कोई भी है जो ऐसा करता है एनिवड़ी कोई नहीं करता तो क्या करते हैं उस समय हम चुप चाब मूनी चे करके खड़े रहते हैं और इसकी सारी बाते सुन चाहिए भी सुन आट तो आप अपने घर पे बैठे हो अराम से टीवी देख रहे हूं आपकर छोटा वाला वच्चा है उर्ष रोता रोता आपके सम्ने आये पापा वह भाईया ने मुझे मारा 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 उस वक्ता क्या करते हो जा करके अपने बॉस का गुस्सा दी और अपना सारा का सारा गुस्सा उस बड़े वच्छे के ओपर निकाल देते हैं बिना ये समझे कि उसकी गल्ती है भी या नहीं है तो अब ज़रा ध्यान से देखो इन दो सिचुवेशन को तो आपको ये बात समझ आजेगी जो अभी मै गुस्सा आ रहा है उसमें से इतना सा भी गुस्सा एक्स्प्रेस नहीं हो रहा है क्यों कि वहां पर आपका नुक्सान है आपको पता है कि भाई या बॉस की आगे अगर मैंने गुस्सा किया बोलना तो बहुत दूर की बात है अगर आँखे दिखा दी उसको बॉस को मेरी लग गई नौकरी गई तो गुस्सा आमने नहीं किया अपनी मर्जी से दूसी तरह वो जो बच्चा है चोटा सा हमें पता है कि महां हमारा कोई नुक्सान नहीं है अगर मैंने बच्चे को मार भी दिया तो यह कहां जाने माला है क्या घर शोड़के चला जाएगा क्या और जहां हमारा कहीं जोर नहीं चलता वहां पर भीगी बिल्ली वन करके खड़े रहते हैं यह आदत पड़ गई है हमारे है अगर इस हैबिट को उन सच में बदलना चाहते हैं तो सबसे पहला तो स्टेप यह है कि आप इस बात को एक्सेप्ट करो और इस बात की पूरी रि अगर आप यह बोलना शुरू कर दो कि मुझे गुस्सा आता नहीं है मैं जान बूच करके अपनी मर्जी से गुस्सा करता हूं तो आपके हाथ में कंट्रोल है कर दो आता है